अगर आप कावड़ लेने जाओगे तो आपके ऊपर फूल बरसाए जाएंगे, आप नौकरी मांगोगे तो लाठियां पड़ेंगी। ये एजेंडा है। ये मोदी जी ने एक भाषण में कहा था कि ये संयोग नहीं प्रयोग है, तो ये प्रयोग है। मणिपुर जो है सेकंड गोधरा है और थर्ड अब ये मेवात हो गया। इस देश के पूरे देश को बेच के कटोरा पकड़ा देंगे, क्योंकि ये संविधान के समर्थक कभी नहीं रहे। अब 28 मई को नई संसद का उद्घाटन, ये डिक्लेयर कर दिया कि मैं देश के संविधान को नहीं मानता, मैं राजदंड रख दिया मैंने, मैं डंडे से चलाऊंगा। अब कोई डाउट है? आरएसएस की प्लानिंग है, वो आरएसएस की विचारधारा है। ये नागपुर से जो पढ़ाया जाता है, पहले ये उनकी निक्कर थी, उसमें ये पहचाने जाते थे। मोदी जी ने भी कहा था ना कि भाषण में कपड़ों से पहचाने जाते हैं, तो ये कपड़ों से पहचाने जाते थे। अभी इन्होंने अपनी पैंट को पूरा कर लिया और हेलमेट ऐसा बना लिया कि चेहरा ढक जाए। इनके लोग आकर दंगा करते हैं, इन्हीं के लोग लाठीचार्ज करते हैं। पुलिस हाँ, पब्लिक समझेगी कि पुलिस है।
बड़े बड़े आरोप लगा रहे हैं।
ठीक है, ये प्रयोग चल रहा है।
तो बड़े आरोप लगा रहे हैं।
हाँ, बड़े आरोप लगा रहा हूँ। और ये नहीं, ये एक और बात है, ये मोदी जी ने एक भाषण में कहा था कि ये संयोग नहीं प्रयोग है, तो ये प्रयोग है। ये गोधरा की मणिपुर जो है सेकंड गोधरा है और थर्ड अब ये मेवात हो गया। और 2024 के चुनाव तक ये आधा देश को जलाने की गारंटी आरएसएस की।
बड़े आरोप लगा रहे हैं मोदी जी इस देश को इतना।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं देश नहीं बिकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा। अब क्या करें, पूरा बेचूंगा, बेच तो दिया मैं जो क्या क्या रेल गेल बेल एयरपोर्ट बंदरगाह आपके पास बचा है कुछ?
कहाँ भेज दिया, क्या भेज दिया?
टमाटर 250 रुपये किलो, आज मैं सुबह गया था सब्जी मंडी, सारा अडानी के गोदाम में भरा है। इस देश के पूरे देश को बेच के कटोरा पकड़ा देंगे, क्योंकि ये संविधान के समर्थक कभी नहीं रहे। आरएसएस पहले बना था जनसंघ, जैसे बाबा साहब ने 1924 में समता सैनिक दल बनाया, उसकी नकल करके इन्होंने जनसंघ बनाया, जो आज आरएसएस है। और बड़ी बातें बता देता हूँ। 6 दिसंबर 1992 को बाबरी मस्जिद क्यों तोड़ी? अब 28 मई को नई संसद का उद्घाटन, ये डिक्लेयर कर दिया कि मैं देश के संविधान को नहीं मानता, मैं राजदंड रख दिया मैंने, मैं डंडे से चलाऊंगा। अब कोई डाउट है? कोई डाउट है? मोदी जी पहली दफ़ा आए तो पार्लियामेंट के आगे मत्था टिकाया था, वो ख़त्म कर दी। संविधान के मत्था टिकाया था, संविधान को चेंज कर दिया। हमारी पार्टी कार्यालय में रखा है, उसमें से 3 वर्ड निकाल दिए, धर्मनिरपेक्षता, समाजवाद और अखंड। वैसे भाषणों में कहता अखंड भारत बनाएंगे।
सम्राट अशोक का था अखंड भारत, तो बनाए ना, कहाँ तक बनाएगा? ये पूरे देश को कई तरह की गुलामी है, एक मानसिक गुलामी, एक आर्थिक गुलामी, दोनों गुलामी थोप दी है। अभी एक एसपी बरेली का आया कल वो है, उन्होंने कावड़ियों को उत्पात मचा रहे थे, उन्होंने थोड़ा उनको टाइट कर दिया। वो मुस्लिम बाहुल इलाके से निकलना चाह रहे थे और जो कि रूट नहीं था, वो रूट को डाइवर्ट वो तोड़ के वहाँ जाना चाह रहे थे, वहाँ झगड़ा करते वो, उसने थोड़ा सा हल्का बल प्रयोग करके उसको कर दिया, उसका ट्रांसफ़र कर दिया कल ही या 2 दिन पहले योगी जी ने। अगर आप कावड़ लेने जाओगे तो आपके ऊपर फूल बरसाए जाएंगे, आप नौकरी मांगोगे तो लाठियाँ पड़ेंगी। ये एजेंडा है। कहने को तो कुंभ के मेले में मोदी जी ने सफाई कर्मचारियों के पैर धोए, भर्ती कितने करे हैं आज 14 से अब तक का वो डाटा निकालें, सफाई कर्मचारी भर्ती कितने करे हैं। वो फोटो उतरवाने के लिए जो है ना झाड़ू उठा लिया हाथ में। कहाँ कहाँ से बचोगे? आपकी सारी संवैधानिक संस्थाओं को ध्वस्त कर दिया है।
लेकिन 24 में तो, लेकिन आप इतने बड़े बड़े आरोप लगा रहे हैं, लेकिन वो तो लगातार कह रहे हैं कि 24 में 400 के पार।
वो तो 600 पार भी कह देंगे, कहने का क्या है? कोई जबान है उनकी? कोई जबान है? 15 लाख भी आएंगे, मैं 100 दिन में काला धन ले आऊँगा, ये मेरी गारंटी है। 15-15 लाख तो वैसे आ जाएंगे। नोटबंदी की, अरे अरे सुन तो लो ना, और कितने जुमले बताऊं, कितने बताऊं?
वो तो बता दिया उन्होंने जुमला।
नोटबंदी की 50 दिन दे दो बहनों भाइयों, चौराया बता देना। अब वो चौराया ढूंढ रहे हैं, वो कौन से पे मिलेंगे? मिलते ही नहीं है, पार्लियामेंट में ही नहीं मिलते, भागे फिर रहे हैं। हाँ, घंटी बजाने में, मंदिर में माथा रंगने में, उसमें नंबर 1 है, झूठ बोलने में नंबर 1 है, पाखंड करने में नंबर 1 है। इस देश को गुलाम कर दिया है। ये लड़ाई होगी 24 में, अगर देश को, संविधान को बचाना है, लोकतंत्र को बचाना है। 15-85 की लाइन खींच कर लड़ाई होनी चाहिए। 85% कांसीराम वाली लाइन पर चलें। मंडल कमीशन वर्सेस कमंडल, मनुस्मृति वर्सेस संविधान, क्योंकि संविधान पास तक किसी पार्टी ने वोट नहीं मांगे। हमारे नेताजी संविधान हाथ में लेकर चलते हैं, हमें इसके लिए वोट चाहिए, इसको बचाना हमने।
लेकिन वो केसीआर से जाके मिल जाते हैं एक तरफ, वहाँ आरएस परवीन जो है तेलंगाना में,
आपको पता है केसीआर ने शायद वर्ल्ड की सबसे ऊंची मूर्ति बनाई है बाबा साहब की, इन्होंने पटेल साहब की बनाई थी।
लेकिन उन्होंने फिर संविधान को चेंज करने की भी तो बात कही है।
संविधान चेंज करने की सबसे पहले समीक्षा आयोग किसने बनाया था? वाजपेयी जी ने। बच्चों आप लोगों को पता ही नहीं है, सबसे पहले संविधान समीक्षा आयोग वाजपेयी जी ने गठित किया था और उसकी रिपोर्ट पढ़ने लायक है, पार्लियामेंट में रखी होगी। उस आयोग ने क्या रिपोर्ट दी थी कि संविधान में कोई कमी नहीं है, कमी है हमारे लागू करने वालों लोगों में, हमने उसको ढंग से लागू नहीं किया। और मेरा चैलेंज है ये कि देश के जो ना 50% MP और MLA ने उसको खोल कर नहीं देखा कि इसमें क्या लिख रखा है, तो जानते नहीं संविधान के बारे में।